हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Maharshi Campus पे। दोस्तों आपके लिए खुशखबरी है, State Bank of India के अंदर दोस्तों नई भर्ती आई है और इसके अंदर अच्छी खासी वैकेंसी बताई गई है। दोस्तों पोस्ट की बात करें तो क्लरिकल के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। फार्म शुरू होने की डेट है दोस्तों 27 अप्रैल और लास्ट डेट की बात करें तो 17 मई है। दोस्तों अगर हमें फाइनल सिलेक्शन तक पहुंचना है तो हमें दो एग्जाम से होके गुजरना पड़ेगा, पहला प्री और दूसरा मेंस। दोस्तों जो प्री एग्जाम है इसकी संभावित एग्जाम डेट है वो जून के अंदर बताई गई है और जबकि मेंस एग्जाम है वो 31 जुलाई को यहाँ पे बताया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों, यहाँ पे ये स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी बताई गई है जो कि आप देख सकते हो। यहाँ पे दोस्तों काफी अच्छी खासी वैकेंसी जो है sbi के अंदर अब की बार निकली है। दोस्तों अगर आप ये video कंप्लीट देखोगे तो इस भर्ती से रिलेटेड आपका एक भी डाउट नहीं बचेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें दोस्तों तो आपकी एज 1/4/2021 तक काउंट की जाएगी। यहाँ पे एज 20 से 28 साल के बीच मांगी गई है। यदि दोस्तों आपकी डेट ऑफ बर्थ 2/4/1993 से 1/4/2001 के बीच है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, इसके लिए आप एलिजिबल हो। एज रिलैक्सेशन की बात करें दोस्तों तो S C S T candidate को यहाँ पे 5 साल की छूट मिलेगी, ओबीसी कैंडिडेट को 3 साल की। इसके अलावा दोस्तों अगर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है जनरल या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से उसको 10 साल, एससी एसटी से है तो 15 साल और ओबीसी से है तो दोस्तों यहाँ पे 13 साल की उसे छूट मिलेगी। यहाँ पे दोस्तों एक्स सर्विसमैन के लिए भी विशेष छूट बताई गई है। इसके अलावा दोस्तों यदि कोई लेडीज विधवा है या किसी लेडीज का तलाक हो रखा है या कोई जुडिशली कानूनन तरीके से अपने पति से अलग रह रही है तो दोस्तों उसको एज के अंदर 7 साल की यहाँ पे छूट दी जाएगी। यदि वह जनरल या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो 35 साल तक वो फॉर्म को अप्लाई कर सकती है, ओबीसी कैंडिडेट है तो 38 साल तक और यदि एससी एसटी कैंडिडेट है तो 40 साल तक अपने फॉर्म को अप्लाई कर सकती है। क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। इसके अलावा दोस्तों यदि आप ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर या फाइनल सेमेस्टर के अंदर हैं तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। यदि आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है तो उस समय आपको ग्रेजुएशन की डिग्री दिखानी होगी कि आपकी ग्रेजुएशन क्लियर है, उस टाइम आपको ये चीज शो करनी होगी। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें दोस्तों तो इसके लिए आपके दो एग्जाम होंगे, पहला प्री और दूसरा मेंस। दो, दोस्तों दोनों ही एग्जाम आपके ऑनलाइन होंगे। तो सबसे पहले प्री एग्जाम की बात कर लेते हैं। इसके अंदर दोस्तों 3 सेक्शन रहेंगे आपके, इंग्लिश, मैथमेटिक्स और रीजनिंग। टोटल दोस्तों यहाँ पे 100 क्वेश्चन होंगे और 100 मार्क्स के होंगे। और टाइम की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे एक घंटा आपका टोटल टाइम रहेगा। और दोस्तों यहाँ पे बैंकिंग के अंदर हर सेक्शन का टाइम फिक्स होता है। इंग्लिश के लिए आपको 20 मिनट मिलेंगे, मैथमेटिक्स के लिए आपको 20 मिनट और रीजनिंग के लिए भी आपको 20 मिनट, यानी कि तीनों सेक्शन के लिए आपको 20-20 मिनट का टाइम मिलेगा। और दोस्तों इसके अंदर वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। नेक्स्ट है दोस्तों मेंस एग्जाम। जिन भी कैंडिडेट का प्री एग्जाम क्लियर हो चुका होता है उसको मेंस एग्जाम के अंदर बैठाया जाता है। दोस्तों ये भी आपका ऑनलाइन तरीके से एग्जाम होगा। इसके अंदर चार सेक्शन होंगे। पहला है जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस, दूसरा दोस्तों इंग्लिश है, तीसरा मैथ है और चौथा रीजनिंग और कंप्यूटर एप्टीट्यूड। दोस्तों यहाँ पे टोटल क्वेश्चन की बात करें तो 190 क्वेश्चन होंगे और टोटल मार्क्स की बात करें तो 200। टाइम की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे टू आवर फोर्टी मिनट का यहाँ पे टोटल आपके पास टाइम रहेगा। सेक्शन वाइज बात करें तो जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए दोस्तों 35 मिनट, इंग्लिश के लिए 35 मिनट, मैथमेटिक्स के लिए यहाँ पे 45 मिनट और दोस्तों रीजनिंग और कंप्यूटर के लिए दोस्तों यहाँ पे 45 मिनट का आपके पास टोटल टाइम रहेगा। इसके अंदर भी दोस्तों वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग रहेगी। पे स्केल की बात करें दोस्तों तो आपकी जो स्टार्टिंग बेसिक पे है वो उन्नीस हजार नौ सौ रुपए रहेगी। एप्लीकेशन फीस के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। यदि आप S C, S T, P W D, ex serviceman या डिसेबल एक्स सर्विसमैन हो तो आपको यहाँ पे कोई भी फीस पे नहीं करनी है। इसके अलावा यदि आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हो तो आपको साढ़े सात सौ रुपए दोस्तों यहाँ पे फीस पे करनी पड़ेगी। और दोस्तों ये नॉन रिफंडेबल फीस रहेगी, एक बार यदि आपने पे कर दी तो वापिस आप इसको नहीं ले सकते। दोस्तों यही एक इंफॉर्मेशन थी जो आप तक शेयर करनी थी। इसके अलावा यदि आपका इस भर्ती से रिलेटेड कोई डाउट बचा रह गया तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर उसे पूछ सकते हैं। बिल्कुल मैं जल्दी से जल्दी आपके डाउट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और दोस्तों ऐसी अपडेट पाने के लिए अपने चैनल Maharshi Campus को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you दोस्तों।